प्यारे मुक्त कैदियों, जिसे छोड़ना है कहीं हम ही तो उसे नहीं पाल रहे। सूक्ष्म गलतियाँ, अदृश्य में होने वाली गलतियाँ, अज्ञान की वजह से होने वाली गलतियाँ प्रकाश में लाने के लिए आज आप जाने दो का ध्यान, meditation रिलीज करने के लिए कर रहे थे, जिसमें समझ अगर है तो इंसान चाहते छोड़ सकता है। प्रकाश में आई हैं चाहते तो छोड़ सकता है। प्रकाश में ही नहीं था कि ये चाहत मन रखता है, और ये समझ नहीं थी कि छोड़ने के साथ आपका जो है वो नहीं जाएगा। हाथ में अंगूठी है और आपने हाथ को खोल दिया तो अंगूठी वहीं रह जाएगी, आपके हाथों की रेखाएं वहीं रह जाएगी, जो अननेसेसरी था पकड़ा हुआ वो छूट जाएगा। मगर मन कहीं सूक्ष्म तरीके से अज्ञान की वजह से, बचपन से जो देखा है उस वजह से छोड़ने को तैयार नहीं होता। और ये पकड़ने की वजह से क्या-क्या बीमारियां तैयार कर रहा है उसे पता नहीं है। कई बार सिर्फ लोगों को दिखाया जाए गैजेट्स के द्वारा, मशीनों के द्वारा कि ये देखो तुम गुस्सा कर रहे हो और ये ये तनाव शरीर में बढ़ रहा है, और सोने के बाद भी ये तनाव रिलीज होने में इतने घंटे लग रहे, ये कोई उसको रिकॉर्ड करके दिखा पाए कि जिस बीमारी से तुम परेशान हो उसके पीछे तुम्हारी ये चाहत काम कर रही है। खाली तुमने कहा मैंने छोड़ दिया तो खत्म हो गई बीमारी, इतना आसान हो सकता है। कई बार ऐसे मिरेकुलस रिजल्ट्स लोगों को मिलते जब कोई एक चाहत बची रहती है जिस वजह से वो इंसान वह बीमारी भुगत रहा है, सब इलाज करवा दिए मगर फिर भी बीमारी टिकी हुई है उस एक चाहत की वजह से। ये तो मैं हजम नहीं कर सकता, ये तो मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि मुझे सहना पड़े।
तो वह चाहत शरीर पर असर कर रही है, वो रेजिस्टेंस, अवरोध। तो डाइजेशन सिस्टम प्रतिकार करता है, अपोज करता है, और वही बीमारी का कारण बनता है। वरना नेचर ने, कुदरत ने बनाया है सहज तरीके से हर अंग कार्य करे, उस पर किसी चाहत का दबाव नहीं है। जब तो हर अंग पूरी क्षमता के साथ कार्य करता है। मगर जब इंसान आंखों के साथ, कान के साथ, जुबान के साथ, शरीर के साथ, त्वचा के साथ, हर अंग के साथ कोई ना कोई चाहत जोड़ देता है, तो ये दुर्गंध तो मैं नहीं चाहता, तो लंग्स, नाक, शरीर के वे अंग जो इससे संबंधित है वे अवरोध पैदा करते हैं और वही अवरोध बीमारी का कारण बनता है। अवरोध करना उनको सिखाया नहीं गया था। इंसान की चाहतें अवरोध करना सिखाती है। इंसान की आंखें देखना चाहती है, मन कहता है मेरी बुराई, मेरे सामने कोई ऐसा करे मैं देखना नहीं चाहता। आंख तो थी देखने के लिए, मगर विचार है न देखूं, न देखूं। मेरी सास को मैं नहीं देख सकता, मेरे बॉस को मैं नहीं देख सकता, मजबूरी है देखना पड़ रहा है, मैं चाहता हूं न देखूं, न देखूं, न देखूं। लोग अंधे तक हो जाते हैं और जब ये चाहते छूटती है तो अचानक रोशनी प्रकट होती है। ऐसे चमत्कारिक रिजल्ट्स भी लोगों को मिली है कि उनकी चाहतों ने उनको रोक कर रखा था, उनके विकास में बाधा डाली थी। तो आज तो सभी बातों पर इकट्ठा कार्य करवाया गया थोड़े में, मगर आपको कैसे काम करना है घर पर, अपने आप से पूछकर, लिखकर कि कैसी कौन सी चाहते हैं जो जमा हुई हैं जीवन के अनुभव अज्ञान में लेते हुए, और अब इनको छोड़ सकता हूँ या नहीं। तो आंख बंद करके, मुट्ठी बंद करके अपने आप को कहोगे कि अब मैं इसको रिलीज करने को तैयार हूँ, आज ही मुक्त होने को तैयार हूँ। और डर नहीं है क्योंकि जो मेरा है वो मल्टीप्लाई होकर आएगा। जो चाहते, कुछ देखने की चाहते, कुछ सुनने की चाहते, वो बढ़कर आएगी। ये आश्चर्य की बात। ताकत देने से ताकत बढ़ती है। आप कुछ चीज़ों के लिए ताकत लगाते हैं तो देखते हैं आपका बल बढ़ गया, क्योंकि वो आपकी चीज़ है, शक्ति आपकी है। जो आपका है वो बढ़ेगा, कुदरत का नियम। जो आपका नहीं है वो समाप्त होगा। तुम जाने दो कह पाए, अंतर मन तक खुद को कन्विंस कर पाए। तो कुछ चाहतों के लिए कुछ ज़्यादा बार बैठना पड़ेगा। कुछ तो ऐसी समझ प्रकट होती है कि तुरंत लगता है कि अब इसकी आवश्यकता बची नहीं, ये प्रकाश में नहीं आई थी बात, इसलिए हम इसे एंटरटेन कर रहे थे, इस पर ज़्यादा चिंता कर रहे थे, मगर अब इसकी ज़रूरत नहीं रही। तो हर एक की गीता अनुसार हर एक के जीवन में जो घटनाएं हुई है, क्योंकि घटनाएं होने के बाद ही चाहतें तैयार होती है, ऐसा न हो और ऐसा हो। जब तक वे घटनाएं नहीं हुई तब तक तो विचार नहीं था। एक बच्चा है, खुशी से हर कार्य कर रहा था और किसी दिन स्कूल में सबने उसकी हंसी उड़ाई, उसने झट से उठकर जवाब दे दिया। वो बोल्ड था, कॉन्फिडेंट था, सब हंसे और उसके अंदर डर बैठ गया, अब मैं लोगों के सामने खड़े होकर जवाब नहीं दूंगा, मैं ऐसा नहीं चाहता, अब मैं खड़े होना नहीं चाहता। तो उस, उस चाहत का असर टांगों पर जब होने लगता है, जिम्मेदारी न लेने का विचार कंधों में, शोल्डर्स में, कलाइयों में असर करने लगता है जब, और ज्ञान मिलने के साथ पता चलता है कि ये चाहतें उस घटना के कारण हुई जिन्हें मैं अब छोड़ सकता हूँ। खड़ा न होने की चाहत मैं छोड़ सकता हूँ।
हर जगह खड़े हो सकते हैं, समाज में, सोसाइटी में, स्टेज पर लोगों के सामने इंसाफ के लिए खड़े हो सकते हैं। तो जो आपकी मूल चाहत है, गुण है, self का गुण है, वो बढ़ेगा। इंसाफ self का गुण है, अंदर से साफ होना self चाहता है तो वो बढ़ेगा। साहस self का गुण है, वो बढ़ेगा। दुनिया बनाने का साहस self का है। सभी गालियां देंगे फिर भी साहस, तो जो गुण है वो बढ़ेंगे। जो मान्यताओं से आ गया है वो छूट जाएगा, मान्य कथाओं से जो आया वो छूट जाएगा। तो कोई डर नहीं रखना है। तो सभी ने प्रोसेस समझा होगा, शरीर के हर अंग के साथ आपके सामने बातें रखी गई, आंख के साथ, कान के साथ, नाक, जुबान के साथ, त्वचा के साथ, विचारों के साथ। और अब अपनी तरफ से भी एक एक अंग को लेके, घुटने के साथ क्या चाहत है, स्टमक के साथ, लंग्स के साथ, लिवर के साथ, जिसको जो तकलीफ है उस अंग के साथ वो पूछ सकता है कि इसके साथ क्या चाहत है, कोई मेरे काम में टांग न अड़ाए। तो जो भी विचार उस अंग के साथ आए कि इसके साथ मेरे ये विचार हैं, ये चाहते हैं, तो मैं इन विचारों को, चाहतों को छोड़ने को तैयार हूं। और सभी ने देखा होगा कि जवाब हाँ ही आया। ऐसा कोई था कि जिसके अंदर आ रहा था नहीं ये चाहत तो नहीं छोड़ सकता, क्योंकि समझ है। समझ नहीं होती तो लगेगा ये तो चाहत रहे, समझ नहीं है तो ऐसा विचार आ सकता है कि शरीर कभी नहीं मरे। <laughs> जो आपका है आएगा, जो आपका नहीं है वो चाहत रिलीज होगी, जिस वजह से उस मौत के डर की वजह से जो बीमारियां होती उनसे आप छूट जाओगे। क्योंकि सूक्ष्म मौत का डर हर बीमारी के पीछे है ही। तो खुद को कह पाए जब कि हाँ ये चाहत भी मेरी खत्म हुई, इसे भी मैं छोड़ सकता हूं, मैं आज़ाद हूं, मैं मुक्त हूं।
तो मुट्ठी खोलना संकेत था, अपने आप को संकेत दिया। कुछ संकेत जब शरीर के द्वारा दिए जाते हैं, मुद्रा के द्वारा दिए जाते हैं, तो उनका प्रभाव अंतर्मन पर होता है। तो सभी ने आते ही जब श्वास पर कार्य किया, श्वास को छोड़ने पर कार्य किया, तो महसूस किया कि छोड़ने के साथ और कुछ छोड़ने के साथ श्वास अंदर खुद ब खुद आ ही रही है। जो आपका है वो आ जाता है। तो श्वास के साथ श्वास जो प्रतीक है कि छोड़ने की तैयारी है, तो वहां से स्टार्ट की। और हर एक के अंदर अलग-अलग विचार आए होंगे, क्या नहीं देखना चाहते या क्या न देखने की चाहत है। क्योंकि कई बार सुनने के बाद पता चलता है कि ये चाहत मेरे अंदर भी है। फिर हर अंग के साथ आप करते गए और जो देखना चाहते हैं, कई बार लगे ये चाहत कैसे छोड़ूं, अच्छा संगीत सुनना चाहते, अच्छा गीत भजन सुनना चाहते, मगर डर बिल्कुल नहीं रखना है क्योंकि वो बढ़ेगा, वजन बढ़ेंगे। छोड़कर देखो तो सही, जाने दो कहकर देखो तो सही।
गुरु कृपा से ही होगा ईश्वर से हम सबका मिलन। धूल मुक्त हो ये दर्पण, गर समझ जाए ये मन, तेज सफल हो ये जीवन, गर समझ जाए ये मन, तेज सफल हो ये जीवन, गर समझ जाए ये मन। ईश्वर जागृत हो जाए, ईश्वर जागृत हो जाए, गर जुदा हो जाए मन, तेज सफल हो ये जीवन, गर समझ जाए ये मन, तेज सफल हो ये जीवन, गर समझ जाए ये मन।